ॐ गणेशाय नमः। ॐ श्री गुरुवे नमः। ॐ नमः शिवाय। आज हम आप लोगों के लिए श्री त्रैलोक्य मोहन काली कवच लेकर के आए हैं। यह रुद्रयामल तंत्र में मिलता है और यह काली कवच बहुत सारे बीजाक्षरों और माता काली के बहुत सारे मंत्रों से भरा पड़ा है। तो इसे जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक अवश्य ही देखें। एक दो जगह बीजाक्षरों में मुझे कुछ त्रुटि भी दिख रही है, तो मैं वहाँ पर समझने और समझाने का प्रयास भी करूँगा और फलश्रुति के भाग में कुछ शब्दों के अर्थ भी बताऊंगा। तो प्रारंभ करते हैं। अथ श्री त्रैलोक्य मोहन काली कवचम रुद्रयामल तंत्र। श्री देव्युवाच। देवदेव महादेव संसार प्रीतिकारकः सर्वविद्येश्वरीं विद्यां कालिकां कथयाद्भुताम्। कहीं कहीं कथयाद्भुताम है, कहीं कहीं कथय ध्रुवम शब्द मिल जाता है। श्री शिव उवाच। शृणु देवी महाविद्यां सर्वविद्योत्तमोत्तमां सर्वेश्वरीं महाविद्यां सर्वदेव प्रपूजितां यस्याः कटाक्षमात्रेण त्रैलोक्य विजयी हर बभूव कमलानाथो विभु ब्रह्मा प्रजापति। शची स्वामी देवनाथो यमो अपि धर्मनायकः त्रैलोक्य पावनी गंगा कमला श्रीर्हरिप्रिया। दिन स्वामी रविश्चंद्रो निशापतिर्ग्रहेश्वरः जलाधिपतिर्वरुणः कुबेरो अपि धनेश्वरः। अव्याहत गतिर्वायुर्गजास्यो विघ्ननायकः वागीश्वरः सुराचार्यो गुरुः कविः। या कहीं कहीं सुराचार्यो दैत्याचार्यो महाकविः। एवं हि सर्वदेवाश्च सर्वसिद्धीश्वराः प्रिये तस्यास्तु कवचं दिव्यं मातृजारं विभावय।
तस्यास्तु तस्याह तु भी बोल सकते हैं वेरिएशन में। तस्यास्तु कवचं पुण्यं मंत्र रूपं विबोधय। वेरिएशन यानी अन्य पुस्तकों में कुछ श्लोकों में अंतर मिलता है, पाठांतर है। विनियोगः। ॐ अस्य श्री दक्षिण काली कवच मंत्रस्य भैरव ऋषिः अनुष्टुप छन्दः शमशान काली देवता धर्मार्थ काम मोक्षार्थे जपे विनियोगः। इस विनियोग में बताया गया है कि इस दक्षिण काली कवच के ऋषि भैरव हैं, इसका छंद अनुष्टुप है और इस कवच की मूल देवी शमशान काली माता है और साधक अपने धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति के लिए इसका जप या पाठ कर रहा है। इस विनियोग में बीज मंत्र, शक्ति मंत्र और कीलक मंत्र नहीं दिया गया है, या हो सकता है जानबूझ करके हटा दिया गया हो। अब यहाँ पर यह त्रैलोक्य मोहन कवच माता दक्षिण काली का है और मूल देवी शमशान काली है, तो इन दोनों माता में से इनका ध्यान सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा, ध्यान मंत्र। फिर पूजन और जप आदि करना हो तो करने के बाद फिर कवच का मूल पाठ प्रारंभ करते हैं। कवच मूल पाठ। ललाटं पातु च क्रीं मे हरेणाराधितं सदा, नेत्रे मे रक्षतु क्रीं क्रीं विष्णुना सेविता पुरा, क्रीं हूं ह्रीं नासिकां पातु ब्रह्मणा सेविता पुरा, क्रीं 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 वदनं पातु शक्रेण आराधिता सदा, क्रीं स्वाहा श्रवणं पातु यमेनैव प्रपूजिता, क्रीं हुं ह्रीं स्वाहा रसना गङ्गया सेवितावतु, दन्तपङ्क्ति सदा पातु ॐ क्रीं हूं ह्रीं स्वाहा मम, भुक्ति मुक्ति प्रदा काली श्रिया नित्यं सुसेविता। ओष्टाधरम, ओष्ठ और अधर, होठ और अधर के लिए ओष्टाधरम सदा पातु क्रीं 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 हूं हूं ह्रीं ह्रीं मम सर्वसिद्धि प्रदायिका। कंठं पातु महाकाली ॐ क्रीं ह्रीं मे स्वाहा मम चंद्रेण आराधिता फलप्रदा। हस्तयुग्मं सदा पातु क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं स्वाहा। सौख्यदा मोक्षदा काली वरुणेन एव सेविता। ॐ क्रीं हुं ह्रीं फट् स्वाहा हृदयं पातु सर्वदा। सर्वसम्पत्प्रदा काली कुबेरेणोपसेविता। ऐं ह्रीं ॐ ऐं हुं फट् स्वाहा हस्तयुग्मं सदावतु। वायुनोपासिता काली या वायुन उपासिता काली यशो बल सुख प्रदा। क्रीं क्रीं हुं हुं ह्रीं ह्रीं फट् पातु जठरं मम। सर्वसिद्धि प्रदा काली गणनाथेन सेविता। क्रीं दक्षिणे कालिके ह्रीं स्वाहा नाभिं ममावतु। सिद्धि बुद्धि करी काली गुरुणा सेविता पुरा। लिंगं पातु सदा हुं हुं दक्षिणे कालिके ह्रीं। शुक्रेण आराधिता काली त्रैलोक्य जयदायिनी। पात्व अण्डकोशं पात्वण्डकोशं क्रीं क्रीं दक्षिणे कालिके ह्रीं ह्रीं स्वाहा। धरया सेविता विद्या सर्वरत्नप्रदायिनी। पातु गुदं क्रीं क्रीं दक्षिणे कालिके ह्रीं स्वाहा। द्वादशी च महाविद्या राघवेन अर्चिता सदा। यहाँ पर द्वादशी महाविद्या कहा गया है, लेकिन क्रीम क्रीम दक्षिणे कालिके ह्रीं स्वाहा ग्यारह वर्ण ही आ रहा है। मुझे एक बीज मंत्र यहाँ मिसिंग लगता है। जानुनी पातु ओम क्रीम क्रीम दक्षिणे कालिके स्वाहा। एकादशी महाविद्या मेघनादेन सेविता। क्रीं क्रीं दक्षिणे कालिके ह्रीं ह्रीं स्वाहा जंघेवतु। द्वादशी च महाविद्या प्रह्लादेन च सेविता। क्रीं हूं ह्रीं दक्षिणे कालिके क्रीं हूं ह्रीं तथा अङ्गुलीः। पातु मे द्वादशी काली क्षेत्रपालेन सेविता। क्रीं हुं ह्रीं दक्षिणे कालिके क्रीं हुं ह्रीं स्वाहा। च नखान् सर्वात् सदा पातु पंचदशीत ग्रहेश्वरी। यहाँ भी क्रीं हुं ह्रीं दक्षिणे कालिके क्रीं हुं ह्रीं स्वाहा में एक बीज मंत्र मिस है, क्योंकि यहाँ पर पंचदशीत यानी पंद्रह वर्ण होना चाहिए।
क्रीं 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 हुं हुं ह्रीं ह्रीं दक्षिणे कालिके क्रीं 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 मम पृष्ठे सदा पातु षोडशी परमेश्वरी। क्रीं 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 पातु रोमाणि हुं हुं रक् हुं हुं रक्षतु वर्मणि। मांसं पातु सदा ह्रीं ह्रीं रक्तं दक्षिणे कालिके। क्रीं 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 पातु मे अस्थि मज्जां हुं हुं सदावतु। ह्रीं ह्रीं शुक्रं सदा पातु रन्ध्रं स्वाहा ममावतु। द्वाविंशत्य अक्षरी विद्या सर्वलोकेषु दुर्लभा। महाविद्येश्वरी विद्या सर्वतन्त्रेषु गोपिता। सूर्यवंशेन सोमेन। अब यहाँ पर बहुत सारे ऋषि मुनि और राजाओं के नाम हैं जिन्होंने माता काली जिन्होंने माता काली के इस कवच का पाठ आदि किया है। सूर्यवंशेन सोमेन रामेण जग्निना जयन्तेन सुमन्तेन बलिना नारदेन च विभीषणेन बाणेन भृगुणा कश्यपेन च कपिलेन वसिष्ठेन धौम्येन त्रिपुरेण च मार्कण्डेयेन ध्रुवेनैव द्रोणेन सत्यभामया ऋष्यशृङ्गेन कर्णेन भारद्वाजेन संयुता। सर्वेण आराधिता विद्या जरा मृत्यु विनाशिनी पूर्ण विद्या महाकाली विद्या राज्ञी प्रकीर्तिता। काली कपालिनी कुल्ला कुरु कुल्ला विरोधिनी विप्रचित्ता तथोग्र प्रभा तथोग्र प्रभा तथा उग्र प्रभा दीप्ता घनत्विषा नीला घना बलाका च मात्रा मुद्रा मिता अपि च। यह सभी माता काली की शक्तियां हैं। एताः सर्वा खड्गधरा मुंडमाला विभूषणा। सभी के हाथ में खड्ग है और सभी मुंडमाला से विभूषित हैं। एताः सर्वा खड्गधरा मुंडमाला विभूषणा हुं हुं कारे अट्टहासेन सर्वत्र पातु मां सदा। ब्रह्माणि पातु मां पूर्वे आग्नेया वैष्णवी तथा माहेश्वरी पातु याम्ये चामुंडा नैऋते सदा। कौमारी वारुणे पातु वायव्ये अपराजिता।
वाराही चोत्तरे पातु चोत्तरे पातु च उत्तरे पातु। ईशान्यां नारसिंहिका अध ऊर्ध्वे पातु काली पार्श्वे पृष्ठे च कालिका। अध ऊर्ध्वे नीचे और ऊपर की दिशा, पार्श्वे पृष्ठे आगे और पीछे की दिशा। जले स्थले च पाताले शयने भोजने गृहे राज स्थाने कानने च विवादे मरणे रणे। पर्वते प्रांतरे शून्ये पातु मां कालिका सदा। शवासने शमशाने वा शून्य आगारे चतुष्पथे। शवासने शव के आसन पर, शमशान में सुनसान घर आदि चौराहे पर, हर जगह माता कालिका मेरी रक्षा करे। यत्र यत्र भय प्राप्तिः सर्वत्र पातु कालिका। नक्षत्र तिथि वारेषु योगं कर्णयोरपि कर्णयोरपि। मासे पक्षे वत्सरे च दण्डे यामे निमेषके। दिवारात्रौ सदा पातु सन्ध्ययोः पातु कालिका। सर्वत्र कालिका पातु कालिका पातु सर्वदा। सर्वत्र कालिका पातु यानी हर जगह हर स्थान पर माता काली मेरी रक्षा करें। कालिका पातु सर्वदा और माता काली हर स्थिति में हमेशा मेरी रक्षा करें। तो मूल कवच यहीं तक है। अगर आप कवच का 11, 21, 51 पाठ करना चाहते हैं तो ध्यान पूजन आदि के बाद कवच को यहीं तक बार बार पाठ करें और फलश्रुति अंत में एक बार अवश्य ही पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि फलश्रुति में बहुत सारी गुप्त चीज़ों का वर्णन होता है, बहुत सारी सूचना होती है। फलश्रुति सकृद्यः शृणुया नित्यं कवचं शिवनिर्मितं सर्वपापं परित्यज्य गच्छेच्छिवस्य चालयम्। गच्छेच्छिवस्य च आलयम या शिवस्य च आलयम, यानी इससे हर प्रकार का पाप खत्म हो जाता है और साधक भगवान शिव के आलय यानी उन, उनके लोक में जाता है। त्रैलोक्य मोहनम दिव्यम देवतानां सुदुर्लभम। यः पठेत् साधकाधीशः सर्वकर्म जपान्वितः सर्वधर्मेद् भवद्धर्मी सर्वविद्येश्वरेश्वरः या सर्वविद्येश्वर ईश्वरः। कुबेर इव वित्ताढ्यः सुवाणी किल स्वर कवित्वे व्यास सदृशो गणेशवच्च क्षतिधर। कामदेव समो रूपे वायुतुल्यः पराक्रमे महेश इव योगीन्द्र ऐश्वर्ये सुरनायकः। बृहस्पति समो धीमां जरा मृत्युविवर्जितः सर्वज्ञः सर्वदर्शी च निःपापः सकलप्रियः। अव्याहतगतिः शान्तो भार्यापुत्रसमन्वितः यो देहे कुरुते नित्यं कवचं देवदुर्लभं। न शोको न भयक्लेशो न रोगो न पराजयः। धनहानिर्विषादोय परिवारो भवेन्न हि। संग्रामेषु जयेच्च शत्रून् यथा वह्निर्दहेद् वनम्। या संग्रामेषु जयेत् शत्रून् यथा वह्निः दहेद् वनम्। इस कवच के पाठ आदि करने से संग्राम आदि में, युद्ध क्षेत्र में शत्रुओं का ऐसे ही नाश होता है जैसे अग्नि वन को जला देती है। यथा वह्निः दहेद वनम। ब्रह्मास्त्र आदि निवास्त्राणि पशवः कंटकादम। इससे ब्रह्मास्त्र आदि शक्तियां भी प्रभावहीन हो जाती है। ब्रह्मास्त्र आदि निवास्त्राणि पशवः कंटकादम। तस्य देहं न भिन्दति वज्राधिक भवेद् वपुः। ग्रह भूत पिशाचश्च यक्ष राक्षस किन्नराः। सर्वे दूरात् पलायन्ते हिंसको नश्यति ध्रुवम्। इससे भूत प्रेत यक्ष राक्षस किन्नर सभी दूर हो जाते हैं। जो हिंसक पशु आदि होते हैं सब नाश हो जाते हैं। तद देहं न दहेद अग्नि न तापयति भास्कर न शोषयति वातो अपि न क्लेदं कुरुते पय। पुत्रवत् पाल्यते काल्या न हिमं कुरुते शशि। इस कवच आदि के पाठ से माता काली की कृपा से अग्नि शरीर को जला नहीं सकती, शोषयति वातो अपि और वायु शुष्क नहीं कर सकती, शरीर को कोई दुख नहीं हो सकता।
शशि यानी चंद्रमा आदि शरीर को ठंडा नहीं कर सकते, बर्फ की तरह ठंडा नहीं कर सकते, यानी किसी भी तरह का पंच महाभूतों का कोई भी असर, अग्नि, जल, वायु आदि का कोई भी असर नहीं होता है। यानी साधक इन सभी शक्तियों के दुष्प्रभाव से सुरक्षित रहता है। तद देहं न दहेद अग्नि न तापयति भास्कर न शोषयति वातो अपि न क्लेदं कुरुते पयः पुत्रवत् पाल्यते काल्या न हिमं कुरुते शशि। जल सूर्येन्दु वातानाम् अस्तंभके नात्र संशयः बहु किं कथयिष्यामि सर्वसिद्धिम् उपालभेत्। यानी और अन्य क्या कहा जाए, हर प्रकार की सिद्धि मिलती है। राज्यं भोगं सुखं लब्ध्वा स्वेच्छया अपि शिवो भवेत्। मोहन स्तंभन आकर्ष मारन उच्चाटनम भवेत्। इससे मारन, मोहन, स्तंभन सब कुछ हो सकता है। काकवंदया च या नारी वंदया वा मृतपुत्रिका कंठे वा दक्षिणे बाहौ लिखित्वा धारयेद् यदि तदा पुत्रो भवेत् सत्यं चिरायुः पंडितः शुचिः। यानी जो बंधया स्त्री होती है या जिसके पुत्र होते ही मर जाते हैं, तो इस कवच को धारण करने पर उसे चिरायु और पंडित यानी विद्वान पुत्र की प्राप्ति होती है। तदा पुत्रो भवेत् सत्यं चिरायुः पंडितः शुचिः। स्वामिनो वल्लभासा अपि धन धान्य सुतान्विता। और धन धान्य आदि की कोई कमी नहीं होती है। सुत यानी पुत्र आदि को बोलते हैं। इदं कवचम अज्ञात्वा यो जपेत कालिका मनुं ध्यानेन कोटि जप्तेन तस्य विद्या न सिद्ध्यति। यानी इस कवच को जाने बिना जो माता काली की पूजा, मंत्र जप आदि करता है उसे कभी सिद्धि नहीं प्राप्त होती है। कोटि कोटि जप में भी सिद्धि प्राप्त नहीं होती है। ध्यानेन कोटि जप्तेन तस्य विद्या न सिद्ध्यति। पदे पदे भवेद दुखम लोकाना निंदतो ध्रुवम। इह लोके भवेद दुखी परे च नरकम व्रजेत। यानी ऐसे साधक जो कवच आदि के बिना मंत्र जप पूजन करते हैं तो तो कदम कदम पर उन्हें दुख और क्लेश होता है, लोक में निंदा होती है। इस लोक में उन्हें दुख प्राप्त होता है और मरने के बाद भी वह नरक में जाते हैं, ऐसा यहाँ लिखा गया है। गुरुं मनुं समं ज्ञात्वा यः पठेत् कवचोत्तमं या कवच उत्तमं तस्य विद्या भवेत् सिद्धा सत्यम सत्यम वरानने। यहाँ कहा गया है कि गुरु मनु आदि में कोई भेदभाव न करते हुए जो यह कवच का पाठ करता है उसकी विद्या सिद्ध होती है। यह सत्य है, यह सत्य है। तस्य विद्या भवेत् सिद्धा सत्यम सत्यम वरानने। य इदं कवचं दिव्यं प्रकाशय शिवहा भवेत्। यह बहुत ही दिव्य कवच है और इसका इधर उधर ज़्यादा प्रचार करने से शिवहा यानी शिव हत्या आदि जैसा पाप लगता है। भक्ताय श्रेष्ठ पुत्राय साधकाय य प्रकाशयेत। जो भक्त हैं, जो श्रेष्ठ पुत्र हो, जो साधक हो, जो शक्ति का उपासक आदि हो, जो शिव और शक्ति का उपासक हो, तो ऐसे साधक को देना चाहिए, यह प्रकाशित करना चाहिए, ऐसा इसका अर्थ है। तो इस तरह की विद्या का इधर उधर ज़्यादा प्रचार भी नहीं करना चाहिए। अगर आप इसका पाठ करते हैं तो इसे गुप्त रूप से इसका पाठ करें, पूजन करें। इति श्री रुद्रयामले देवी शंकर संवादे त्रैलोक्य मोहनम नाम कवचम ओम। तो यह त्रैलोक्य मोहन नाम का कवच है। यह रुद्रयामल तंत्र में है और यह देवी और शंकर जी के बीच संवाद के रूप में है। तंत्र के ग्रंथों में बहुत सारी भिन्नताएं पाई जाती है, बहुत सारे तंत्र हैं, बहुत सारे मंत्र आदि के ग्रंथ हैं। तो कहीं पर देवी और शंकर जी के बीच संवाद होता है, कहीं भैरव भैरवी के बीच संवाद होता है, कहीं महाकाल और महाकाली के बीच संवाद होता है। सभी तंत्र ग्रंथ अलग-अलग समय में, अलग-अलग स्थान पर, अलग-अलग परिस्थिति में पूछे और लिखे गए हैं, इसलिए इतनी सारी विविधताएं हमें मिलती हैं। तंत्र के ग्रंथों का सम्मान करें, गलत प्रयोग ना करें। इसकी पीडीएफ की फाइल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। धन्यवाद।